दोस्तों, लाखों विद्यार्थी बिहार पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और बेसब्री से नई भर्ती की इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों, फाइनली आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है और हाल ही में मध्य निषेध सिपाही यानी बिहार पुलिस में बहुत बड़ी खुशखबरी, बहुत बड़ी बहाली, बहुत बड़ी भर्ती निकल कर आ रही है। टोटल छः सौ नवासी पदों के लिए भर्ती निकल कर आई है दोस्तों। तो दोस्तों, आप लोग बहुत अधिक खुश हो जाइए और अपने एग्जाम की तैयारी, बिहार पुलिस की तैयारी ज़ोरों शोरों से करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि बहुत बड़ी बहाली है और इसमें आपको एक सीट पक्का करना है। ये आपको पक्का पक्का इरादा करके पक्का मेहनत के साथ तैयारी करना है ताकि आप एक सीट पक्का कर सके। दोस्तों दोस्तों इस बहाली के बारे में मध्य निषेध सिपाही के पूरी योग्यता के बारे में बताएंगे कि क्या-क्या योग्यता है इसके, इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए ये, को कितने एग्जाम होगा और एग्जाम का सिलेबस क्या होगा, सारी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को एक बार ध्यान से तक जरूर देखिए और दोस्तों, मैं आपको पूरा नॉलेजफुल और पूरा सटीक जानकारी देते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों बताते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके लिए टोटल छः सौ नवासी पदों के लिए यह भर्ती निकाली गई है, विज्ञापन संख्या जीरो दो दो हज़ार बाईस से, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख लिए। और दोस्तों हम आपको बता दें कि यह जो बहाली है छः सौ नवासी पदों पर मध्य निषेध के लिए चौदह ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी चौदह नवंबर दो हज़ार बाईस से फॉर्म भराना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों फॉर्म भराने की तारीख मतलब प्रारंभ हो रही है चौदह नवंबर 2022 से। और यहाँ पर अंतिम तिथि भी आप लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर अंतिम तिथि दे, देखिए दो है दोस्तों चौदह बारह दो हज़ार बाईस यानी चौदह दिसंबर 2022 तक टोटल एक महीने का समय दिया गया है आप लोगों को फॉर्म फिल करने के लिए। तो दोस्तों आप लोग अच्छे से फॉर्म को फिल कर लीजिए और इसमें आपको एक सीट पक्का करना है दोस्तों। चलिए आपको और कुछ के बारे में बता देते हैं कि इसमें क्या-क्या योग्यता है। तो दोस्तों यहाँ पर योग्यता आपको बता देते हैं कि अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि दिनांक एक एक दो हज़ार बाईस यानी एक जनवरी 2022 तक अगर आप इंटरमीडिएट कर चुके हैं बिहार राज्य सरकार के मदरसा बोर्ड द्वारा निर्मित मौलिक प्रमाण पत्र अथवा बिहार राज्य के संस्कृत बोर्ड, मतलब किसी भी बोर्ड से अगर आप टेन प्लस टू यानी इंटरमीडिएट एक जनवरी 2022 तक कर चुके हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आपको एक जनवरी 2022 तक इंटरमीडिएट कर चुके हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ पर आपको उम्र सीमा के बारे में बता देते हैं कि आपका उम्र सीमा कितना होना चाहिए। तो दोस्तों एक जनवरी 2022 तक आपका जो मैट्रिक और जो समकक्ष प्रमाण पत्र है, जो प्रमाण पत्र है उस पर आपका जो डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है उसके हिसाब से एक जनवरी 2022 तक आपका अगर आप सामान्य वर्ग में यानी जो अनारक्षित होते हैं, जो जनरल होते हैं, उसमें अगर आते हैं तो न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष है और अधिकतम उम्र सीमा 25 वर्ष है। उसी प्रकार अगर ओबीसी में देखें तो यहाँ पर ओबीसी में न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा 27 वर्ष है। ठीक, ओबीसी और बीसी वन, बीसी वन और बीसी टू दोनों के लिए यहाँ पर आपको बता दें, अब ये पुरुष के लिए था दोस्तों, पुरुष के लिए बीसी वन और बीसी टू के लिए न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 27 वर्ष। उसी तरह से बीसी वन और बीसी टू यानी ओबीसी के लिए महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा 28 वर्ष है। उसी तरह से एससी एसटी के लिए पुरुष, महिला और थर्ड जेंडर सभी के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा 30 वर्ष है दोस्तों। चलिए आपको और चीज़ के बारे में बता देते हैं। यहाँ पर आपको इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए हाइट यानी ऊंचाई कितना होना चाहिए यह भी बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप जनरल में आते हैं तो आपका अनारक्षित यानी जनरल और पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी में आते हैं तो आपका न्यूनतम हाइट कितना होना चाहिए, तो 165 सेंटीमीटर होना चाहिए दोस्तों। इससे ऊपर आपका कितना भी हो, होगा तो चलेगा, लेकिन न्यूनतम आपका 165 सेंटीमीटर होना ही चाहिए। और अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग के लिए न्यूनतम, न्यूनतम हाइट कितना होना चाहिए, तो 160 सेंटीमीटर। उसी तरह से आपको एस सी एस टी के लिए पुरुषों के लिए न्यूनतम उम्र, न्यूनतम हाइट कितना होना चाहिए, तो 160 सेंटीमीटर। दोस्तों यह सभी आपको हम पुरुषों के लिए बताए हैं और सभी महिलाओं के लिए यहाँ पर देखिए दिया हुआ है कि न्यूनतम, न्यूनतम हाइट आपका 155 सेंटीमीटर होना चाहिए, 155 सेंटीमीटर सभी महिलाओं के लिए ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर सीना बता देते हैं कि आपका जब फिजिकल लिया जाएगा तो उस समय आपका सीना कितना होना चाहिए, आपका फुलाकर और बिना फुलाए हुए। तो देखिए यहाँ पर सामान्य वर्ग के लिए, सामान्य वर्ग के लिए बिना फुलाए हुए इक्यासी सेंटीमीटर और फुलाकर छियासी सेंटीमीटर। उसी तरह से यहाँ पर ओबीसी के लिए भी बिना फुलाए हुए इक्यासी सेंटीमीटर और फुलाकर छियासी सेंटीमीटर। देखिए यहाँ पर एस सी एस टी के लिए बिना फुलाए हुए उनासी सेंटीमीटर, सात नौ उनासी सेंटीमीटर और फुलाकर चौरासी सेंटीमीटर। यानी आपका जो है ना बिना फुलाए हुए और फुलाकर में गैप कितना का होना चाहिए, तो पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर बढ़ना चाहिए, ठीक है। और देखिए महिलाओं के लिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि महिलाओं के सीना की माप नहीं की जाती है, यहाँ पर वजन के माप किया जाता है। महिलाओं के लिए सभी वर्ग के महिलाओं के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम वजन 48 केजी होना चाहिए, किलोग्राम 48 किलोग्राम होना चाहिए, होना आवश्यक है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर हम बता दें कि जो यह परीक्षा होगा दोस्तों, आपको सबसे पहले तो लिखित परीक्षा लिया जाएगा, लिखित परीक्षा लिया जाएगा जो 100 अंकों का होगा, यहाँ पर देख सकते हैं जो 100 अंकों का होगा। और यहाँ पर दसवीं, दसवीं के कक्षा पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। और दोस्तों यह पहले की तरह नहीं है, जो बिहार पुलिस का जो पहले आया हुआ था बहाली चौरासी सौ कुछ सीट था उसमें, और उससे पहले ग्यारह हज़ार या बारह हज़ार के करीब सीट था, तो उसमें बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन पूछ दिए गए थे। लेकिन इस बार से दोस्तों आपका क्वेश्चन टेंथ लेवल का पूछा जाएगा, आसान क्वेश्चन रहेगा, तो आप अच्छे से तैयारी करेंगे तो आप गारंटी सफलता प्राप्त करेंगे। और दोस्तों आप गारंटी आप पचहत्तर से अस्सी क्वेश्चन करके आएंगे तो आपका रिजल्ट आएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद बता दें कि आपको प्रश्नों को हल करने के लिए सौ क्वेश्चन होंगे और दो घंटे दो घंटे दो घंटे के समय दिया जाएगा, ठीक है। और ओ एम आर सीट पर दिया जाएगा सॉल्व करने के लिए। और दोस्तों यहाँ पर पाठ्यक्रम में बताया गया है कि यहाँ पर आपका लिखित परीक्षा में क्या-क्या पूछा जाएगा इसके बारे में बता देते हैं। तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान में आ जाता है इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र। उसके अलावा विज्ञान में आ जाता है भौतिकी, रसायन, प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान और सामान्य ज्ञान एवं समसामयिकी मामले से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर आपको हम बता देते हैं कि हिंदी में टोटल आपको लगभग पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं, अंग्रेजी में वहीं लगभग दस से पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं और गणित में आपका पाँच से छः प्रश्न पूछे जाते हैं। और उसके अलावा आपका जो भी है आपका साइंस और जीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। और इसमें लिखित परीक्षा में दोस्तों आपको कम से कम तीस प्रतिशत अंक लाना होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप तीस प्रतिशत अंक ला लेंगे तो आप इस ये क्वालिफाई कर जाएंगे। इसमें आपको दोस्तों कट ऑफ पार करना पड़ता है, क्योंकि इतना ज़्यादा स्टूडेंट इस फॉर्म को फिलअप करते हैं कि आपको तीस प्रतिशत अंक लाने से कुछ नहीं होने वाला है, आप गारंटी फेल कर जाएंगे। लेकिन तो इसलिए दोस्तों आप तैयारी बेहतरीन कीजिए ताकि आप कट ऑफ को पार कर सकें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखित परीक्षा हो जाएगा, तो उसके बाद आपका क्या होगा तो शारीरिक दक्षता परीक्षा होगा, यानी ए, क्या होगा तो शारीरिक दक्षता परीक्षा होगा, जिसमें आपको हम बता देते हैं कि जो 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 स्टूडेंट लिखित परीक्षा पास करके जाएंगे तो शारीरिक परीक्षा होगा। तो शारीरिक परीक्षा में सबसे पहले दौड़ होगा, तो दौड़ में दौड़ दोस्तों टोटल पचास अंक का होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पुरुषों के लिए बता देते हैं कि सभी कोटि के पुरुषों के लिए सभी कोटि के पुरुषों के लिए अधिकतम छः मिनट दिए जाएंगे। अगर छः मिनट से ज़्यादा समय लेते हैं आप दौड़ में तो आपको फेल कर दिया जाएगा, ठीक। तो देखिए पाँच मिनट से कम समय लेते हैं तो आपको पचास अंक मिलेंगे, पाँच से पाँच मिनट से पाँच बीस तक जाएंगे तो चालीस अंक, पाँच बीस से पाँच चालीस तक तो तीस अंक, पाँच चालीस से छः मिनट तक तो बीस अंक और छः मिनट से अधिक समय लेने पर सभी पुरुष अभ्यर्थियों को असफल घोषित किया जाएगा, ठीक है। वहीं महिलाओं के लिए बता दें तो चार मिनट से कम समय लेने पर पचास अंक, चार मिनट से चार बीस तक चालीस अंक और चार मिनट बीस सेकंड से दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि पुरुषों के लिए ए, मतलब सोलह सौ किलो एक दशमलव छः किलोमीटर यानी सोलह सौ मीटर होता है और महिलाओं के लिए यहाँ पर एक किलोमीटर होता है, ठीक है। तो महिलाओं के लिए अगर चार मिनट से कम जाते हैं तो पचास अंक मिलेगा, चार मिनट से चार मिनट बीस सेकंड तक चालीस अंक, चार बीस से चार चालीस तक तीस अंक, चार चालीस से पाँच मिनट तक जाएंगे तो बीस अंक दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर पाँच मिनट से अधिक समय लेने पर आपको असफल घोषित किया जाएगा। उसके उसके बाद आपको जो दौड़ होने के बाद आपको क्या होगा तो गोला फेंक होगा। गोला फेंक टोटल पच्चीस अंक का होगा, जिसमें देखिए।
यहाँ पर पुरुषों के लिए टोटल 16 पाउंड का गोला, सोलह सोलह पाउंड का गोला टोटल आपको 16 फीट तक फेंकना होता है। तो 16 फीट से 17 फीट तक फेंकेंगे तो 9 अंक, 17 फीट से 18 फीट तक फेंकेंगे तो 13 अंक, 18 फीट से 19 फीट तक फेंकेंगे तो 17 अंक, 19 फीट से 20 फीट तक फेंकेंगे तो 21 अंक और 20 फीट से ज़्यादा फेंकने पर 25 अंक दिया जाएगा। वहीं आपको यहाँ पर महिलाओं के लिए बता दें तो महिलाओं के लिए आपको टोटल 12 पाउंड का गोला 12 फीट तक फेंकना होगा। अगर 12 फीट से कम फेंकते हैं तो असफल घोषित किया जाएगा। 12 फीट से 13 फीट तक 9 अंक, 13 फीट से 14 फीट तक 13 अंक, 14 फीट से 15 फीट तक 17 अंक, 15 फीट से 16 फीट तक 21 अंक और 16 फीट से ज़्यादा फेंकने पर टोटल का टोटल 25 अंक दिया जाएगा और 12 फीट से कम फेंकने पर असफल घोषित किया जाएगा। वहीं आपको ऊंची कूद के बारे में बता दें, हाई जंप के बारे में बता दें तो आपको अधिकतम अंक इसमें 25 अंक दिए जाएंगे। सभी कोटि के पुरुषों के लिए यहाँ पर न्यूनतम ऊंचाई 4 फीट है, 4 फीट है, यानी 4 फीट से कम आप कूदते हैं तो आपको 4 फीट से कम तो कूदने ही नहीं दिया जाएगा, कम से कम आपको 4 फीट कूदना ही है। तो देखिए 4 फीट कूदेंगे तो आपको 13 अंक, 4 फीट 4 इंच 17 अंक, 4 फीट 8 इंच 21 अंक, 5 फीट जाएंगे तो 25 अंक मिलेगा। तो अब यहाँ पर महिलाओं के लिए बता देते हैं तो न्यूनतम 3 फीट कूदना है। यहाँ पर 3 फीट अगर पास करते हैं तो 13 अंक, 3 फीट 4 इंच 17 अंक, 3 फीट 8 इंच 21 अंक और 4 फीट टोटल कूदेंगे तो आपको 25 अंक दिया जाएगा महिलाओं को। ठीक है, तो इतना सब कुछ दोस्तों बता दिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बहाली है छः सौ नवासी पदों के लिए मध्य निषेध सिपाही का, यहाँ पर टोटल किस मतलब कैटेगरी में कितना कितना सीट है वह सब यहाँ पर दिया हुआ है, आप स्वयं देख सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको इस नोटिफिकेशन के बारे में पूरा जानकारी मिल गया होगा। और दोस्तों आप अभी से लग जाइए अपने इस एग्ज़ाम की तैयारी में ताकि आप इसमें एक सीट पक्का कर सकें। तो दोस्तों हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं ताकि आप बिहार पुलिस की वर्दी में आप जल्द आ, मतलब बिहार पुलिस की वर्दी आप जल्द पहनें और बिहार की सेवा करें। जय हिंद, जय भारत।